Hello dear students, welcome again. Students, अपन Report Writing सीख रहे थे और Report Writing में अब तक अपन कुछ टॉपिक्स पे रिपोर्ट सीख चुके हैं। उम्मीद करता हूं कि अब तक आपको जो रिपोर्ट से रिलेटेड वीडियोस फॉरवर्ड की है उन सभी वीडियोस को आपने वॉच कर लिया होगा। अगर आपने अभी तक उन वीडियोस को वॉच नहीं किया स्टूडेंट्स, तो उन सभी वीडियोस के लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहा हूँ, वहाँ से आप उन वीडियोस को वॉच कर सकते हो। उन वीडियोस को वॉच करने के बाद स्टूडेंट्स अपन आज की वीडियो की चर्चा करते हैं। तो स्टूडेंट्स आपको बता दूं, आज की वीडियो में भी अपन एक रिपोर्ट सीखने वाले हैं, एक नए टॉपिक पे, एक ऐसा नया टॉपिक जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आज की जो वीडियो है वो कुछ अलग होने वाली है, कुछ अलग लाइंस लिखने वाले हैं जो फॉर्मेट मैंने आपको पहले बताया था, इसलिए वीडियोस को स्टूडेंट्स लास्ट तक ज़रूर वॉच करें। तो स्टूडेंट्स आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए पहले अपन क्वेश्चन पढ़ लेते हैं और क्वेश्चन पढ़ने के बाद अपन क्या करने वाले हैं, रिपोर्ट लिखने वाले हैं। तो देखिए स्टूडेंट्स, सबसे पहले अपना क्वेश्चन है कि यू आर राजीव, आप कौन हो, राजीव हो और ए स्टूडेंट रिपोर्टर, और आपका डेजिग्नेशन क्या है, आप एक स्टूडेंट रिपोर्टर हो इन रामलाल शिक्षण संस्थान अलसीसर के अंदर। ठीक है स्टूडेंट्स, इतना आपको समझ आ गया होगा। अब आगे देखिए, प्रिपेयर ए रिपोर्ट, आप एक रिपोर्ट तैयार कीजिए on how your school celebrated, कि कैसे आपके स्कूल ने सेलिब्रेट किया, किसको, Annual Cultural Function को, कि वार्षिक सांस्कृतिक समारोह को किस तरह से आपके स्कूल ने सेलिब्रेट किया, इस पे आपको क्या करनी है, रिपोर्ट तैयार करनी है। अब देखिए students, very very important line जो मैंने आपको अंडरलाइन की है, इन चीज़ का मेंशन करना मत भूलिएगा। एंड आल्सो मेंशन, और आपको ये भी मेंशन करना है कि व्हाट प्रिकॉशंस, की क्या सावधानियां वर टेकन टू बरती गई प्रिवेंट, रोकने के लिए, किसको रोकने के लिए, the spread of Covid nineteen की कोविड नाइन्टीन यानी कि न फैले, उनके लिए कौन कौन सी प्रिकॉशंस है वो यानी कि बरती गई। तो स्टूडेंट्स ये नई लाइंस है, कुछ अलग होने वाला है। हालांकि और जो रिपोर्ट है वो पहले जो अपन फॉर्मेट कर चुके हैं उसी के अकॉर्डिंग करेंगे, लेकिन जो मैंने अंडरलाइन की है ये हमें कुछ एक्स्ट्रा ऐड करना पड़ेगा। तो स्टूडेंट इस तरह की लाइंस है वो रिपोर्ट के अंदर अब की बार पूछी जा सकती है, क्योंकि ये जो टाइम चल रहा है वो कोविड नाइन्टीन का चल रहा है। तो एग्जामिनर को यानी कि कोई भी बहाने से किसी भी तरीके से क्या किया जा सकता है, coronavirus से रिलेटेड है वो टॉपिक यानी कि पूछा जा सकता है, अलग सेपरेट पूछ लिया जा सकता है या कुछ मिक्स करके पूछ लिया जा सकता है। तो आपके नंबर कहीं भी कट ना जाए, इसके लिए मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि आपको सारी चीज़ें डिटेल से बताई जाए। तो देखिए स्टूडेंट्स, अपन ने क्वेश्चन पढ़ लिया है कि आप राजीव हो और आपकी डेजिग्नेशन क्या है, आप एक स्टूडेंट रिपोर्टर हो रामलाल शिक्षण संस्थान अलसीसर के अंदर, और आपको करना क्या है, प्रिपेयर ए रिपोर्ट, आपको एक रिपोर्ट तैयार करनी है on how your school celebrated, कि किस तरह से आपके स्कूल ने सेलिब्रेट किया Annual Cultural Function या द Prize Distribution Function या Independence Day function, Republic Day function, Teachers Day function, जो भी फंक्शन आ जाए स्टूडेंट्स आप यहाँ पे नाम लिख दीजिए और लगभग अपनी जो रिपोर्ट है वो सेम टू सेम रहने वाली है। लेकिन भूलिएगा मत कि व्हाट प्रिकॉशंस की क्या सावधानियां वर टेकन टू यानी कि वर टेकन टू प्रिवेंट यानी कि बरती गई टू प्रिवेंट रोकने के लिए the spread of COVID nineteen की कोविड नाइन्टीन को यानी कि फैलने से रोकने के लिए कौन सी सावधानी बरती बरती गई। तो स्टूडेंट्स अगर ये लाइंस न दी हो तो भी आप ये लाइंस आप ऐड कर सकते हो। एग्जामिनर है वो खुश हो सकता है कि देखिए इन्हें इस टॉपिक से रिलेटेड भी कुछ बातें हैं वो यानी कि तैयार की हुई है, तो वह खुश हो जाएगा और आपको फुल मार्क्स देगा। तो देखिए स्टूडेंट्स अब अपनी रिपोर्ट है वो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि आप एक नया पेज लीजिए और नए पेज में सबसे ऊपर ही ऊपर आप टॉप में क्या करोगे, जिस टॉपिक पे आप रिपोर्ट लिख रहे हो उसका टाइटल लिखिए कैपिटल लेटर में और उसको अंडरलाइन कर दीजिए, थोड़ा सा हाईलाइट कर दीजिए बड़े अक्षरों के अंदर, जैसे अपना सब्जेक्ट क्या है, आपने यानी कि क्या बना बनाया Annual Cultural Function, तो आपने यहाँ क्या कर दिया Annual Cultural Function कर दिया और इसको अंडरलाइन कर दिया। तो इतने में कोई दिक्कत नहीं है शायद आपके। अब जस्ट नीचे वाली लाइन में आपको क्या करना है, जो राइटर है जो रिपोर्ट लिख रहा है उसका नेम, तो आप कौन हो, राजीव, तो बाई राजीव और कॉमा लगाइए और आपकी डेजिग्नेशन क्या है, ए स्टूडेंट रिपोर्टर, तो आप इतना लिख दीजिए, या a student reporter in R L S S यानी कि अलसीसर भी आप लिख सकते हो। तो अब देखिए स्टूडेंट्स एक लाइन छोड़िए, अपन स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले स्टूडेंट्स मैंने आपको बताया था कि जिस पैलेस की आप रिपोर्ट लिख रहे हो, जिस स्थान की आप रिपोर्ट लिख रहे हो उसका नाम लिखिए। तो आपने यानी कि Annual Cultural Function कहाँ सेलिब्रेट किया, यानी कि रामलाल शिक्षण संस्थान के अंदर। तो सबसे पहले कहाँ है पैलेस, आप अलसीसर लिख दीजिए और उसके बाद कोमा लगाइए। और ये जो स्टूडेंट्स डेट है वो कौन सी डेट है, 25 मार्च 2020, ये राइटिंग डेट है, मतलब एनुअल ये जो रिपोर्ट लिखे जाने की तारीख वो है वो कौन सी है, 25 मार्च 2020। तो सबसे पहले नेम ऑफ पैलेस, उसके बाद राइटिंग डेट, इतने में कोई दिक्कत नहीं है, डैश लगाइए। अब देखिए मैंने आपको बताया था कि सबसे पहले आप क्या कर दीजिए, जो टाइटल है उसी से शुरुआत कर दीजिए। तो जैसे अपन ने शुरुआत की है कि Annual Cultural Function, थोड़ा सा मैंने अलग और जोड़ा है कि Annual Cultural Function इंक्लूडिंग, इसके साथ ही में क्या इंक्लूड है, Prize Distribution Function, पुरस्कार वितरण समारोह वॉज सेलिब्रेटेड, यानी सेलिब्रेट किया गया। कहाँ सेलिब्रेट किया गया स्टूडेंट्स, इन रामलाल शिक्षण संस्थान अलसीसर के अंदर सेलिब्रेट किया गया। With great pomp and show, मतलब बड़े हर्षोल्लास के साथ, बड़े धूमधाम से यानी कि मनाया गया। कब, ऑन 24 मार्च 2020 को। देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पे जो राइटिंग डेट है ये बाद की है और ये इससे पहले वाले दिन, कहने का मतलब क्या है, 24 मार्च 2020 को मनाया गया।
तो आप इतना भी लिख सकते हो स्टूडेंट्स कि Annual Cultural Function वो सेलिब्रेटेड, कि Annual Cultural Function है वो सेलिब्रेट किया गया। लेकिन अब देखिए Annual Cultural Function में यानी कि प्राइज भी यानी कि डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है, तो थोड़ा सा अपन ने ये भी जोड़ दिया कि Annual Cultural Function including Prize Distribution Function was celebrated. ये सेलिब्रेट किया गया, कहाँ सेलिब्रेट किया गया? इन रामलाल शिक्षण संस्थान अलसीसर के अंदर। तो जहाँ पर भी यानी सेलिब्रेट किया गया, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आप लिख दीजिए with great pomp and show, मतलब बड़े हर्षोल्लास के साथ, बड़े धूमधाम से यानी कि मनाया गया, या विद ग्रेट एक्साइटमेंट, बड़ी एक्साइटमेंट के साथ मनाया गया। ऑन कितने तारीख को, यहाँ पे जो राइटिंग डेट लिखी है उससे एक दिन पहले की या पहले की आप कोई भी डेट डाल सकते हो, तो 24 मार्च 2020। तो स्टूडेंट्स इतना अपन ने जो फॉर्मेट पढ़ा उसके अकॉर्डिंग कर दिया। लेकिन स्टूडेंट्स इसमें अपन को जोड़ना क्या है कि what precautions were taken to prevent, कि क्या सावधानी यानी कि बरती गई किसको फैलने से रोकने के लिए कोविड नाइन्टीन से। अब स्टूडेंट्स ये लाइंस आपको रट लेना है, लर्न कर लेना है कि आपने कौन कौन सी सावधानियाँ बरती। तो देखिए several precautions were taken to prevent, कि बहुत सारी प्रिकॉशंस मानी सावधानियाँ, एहतियात वर टेकन यानी कि टू प्रिवेंट यानी कि बरते गए, to prevent the spread of COVID nineteen, COVID nineteen का यानी कि न फैले उसको यानी कि रोकने के लिए यानी कि बहुत सारी सावधानियां बरती गई। अब कौन कौन सी सावधानियां यानी कि बरती गई, तो देखिए the whole, the whole school was cleaned and sanitize, कि पूरी जो स्कूल थी उसको क्लीन किया गया, सैनिटाइज किया गया, एक अपन ने सावधानी बरत ली। अब दूसरा क्या है, इंस्ट्रक्शन वर, इंस्ट्रक्शंस यानी निर्देश, फॉर वियरिंग मास्क यानी मास्क पहनने के यानी निर्देश, keeping social distance, social distance यानी कि रखने के निर्देश, एंड नॉट शेकिंग हैंड्स और हाथ न मिलाने के यानी निर्देश वर गिवन दिए गए in the invitation cards, invitation cards में। कहने का मतलब क्या है, Annual Function पे जो कार्ड छपवाए गए तो उस कार्ड के अंदर ही यानी कि हमने यानी कि सारे इंस्ट्रक्शन दे दिए। वह इंस्ट्रक्शन क्या थे कि एक तो आपको क्या करना है, इंस्ट्रक्शंस ऑफ वियरिंग मास्क, आपको मास्क पहन के आना है, keeping social distance, social distance आपको अपनाना है और आपको यानी कि हैंडशेक नहीं करना है। ये सारी यानी कि जो इंस्ट्रक्शन है वो इनविटेशन कार्ड के अंदर ही दे दी गई। अब देखिए स्टूडेंट्स, अब आगे कुछ और लिख देंगे। As people enter the campus, जैसे ही लोग हैं वो यानी कि कैंपस के अंदर एंटर हुए, देयर हैंड्स वर सैनिटाइज, उनके हाथ है वो सैनिटाइज किए गए। Everyone was wearing mask, और प्रत्येक जने क्या पहने हुए थे, मास्क पहने हुए थे। तो स्टूडेंट्स ये लाइंस है वो कोई भी टॉपिक के अंदर यानी कि पूछी जा सकती है, तो इन लाइंस का आपको ध्यान रखना है, ये लाइंस आपको रट लेना है। अपन ने Annual Function पे किया है, हो सकता है रिपब्लिक डे फंक्शन आ जाए, इंडिपेंडेंस डे फंक्शन आ जाए, कोई भी फंक्शन आ जाए, तो हो सकता है कि आपने क्या-क्या सावधानियां बरती, तो ये लाइंस आपको लिखनी पड़ सकती है, तो आप लर्न कर लीजिए। अब देखिए, अब दूसरे पैराग्राफ में अपन क्या कर लेते हैं, जो Annual Function है उससे रिलेटेड ही लाइन लिख देंगे। तो ये वही लाइंस है जो अपन ने फॉर्मेट में पढ़ी है, जैसे the whole school building was beautifully decorated on this occasion, कि पूरी जो स्कूल बिल्डिंग है उसे ब्यूटीफुली डेकोरेटेड किया गया इस अवसर पे, विद बैलून से, पोस्टर से, जो जो आपको यानी लगे फ्लावर से, तो बड़ा बढ़ाने के लिए आप कर सकते हो। अब देखिए the district collector was the chief guest of the function, और जो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर थे वो मुख्य अतिथि थे फंक्शन के, ये अपन ने मुख्य अतिथि को कह दिया। और द फंक्शन वॉज स्टार्टेड, नाम लिख सकते हो मुख्य अतिथि का। अब आगे देखिए द फंक्शन वॉज स्टार्टेड, और फंक्शन की शुरुआत हुई विद सरस्वती वंदना से एट नाइन ए एम, कितने बजे, nine A M, with W small letter में कर लेना students, with welcoming of the chief guest, यानी कि चीफ गेस्ट के स्वागत के साथ ही। तो द फंक्शन है उसकी शुरुआत हुई सरस्वती वंदना के साथ, कितने बजे, नौ बजे। अब देखिए टाइम हमने यहाँ पे ऐड कर दिया, वहाँ ऊपर न देने की बजाय। विद किसके साथ, welcoming of the chief guest, मुख्य अतिथि के स्वागत के साथ ही फंक्शन की शुरुआत होती है। अब देखिए the students presented very attractive cultural programmes, students है उन्होंने प्रस्तुत किए बहुत ही अट्रैक्टिव सांस्कृतिक प्रोग्राम्स है उनको यानी कि प्रस्तुत किया। तो देखिए annual function है, अब नाम लिख सकते हो कौन कौन से यानी कि उन्होंने यानी डांस किया, पोइम्स वगैरह पढ़ी, वो सारी लिख सकते हो, बड़ा हो जाएगा इसलिए मैंने शॉर्टकट में एक लाइन में यानी कि इसको कर दिया है। अब देखिए the principal presented the annual report of the school. अब देखिए स्टूडेंट्स annual function है, उसमें क्या बताया जाता है स्कूल का, यानी कि एनुअल लेखा जोखा बताया जाता है कि हमने पूरे साल भर में क्या किया। तो प्रिंसिपल ये सारी चीज़ें कौन बताता है स्कूल के बारे में कि हमने साल भर में क्या क्या अचीवमेंट्स हासिल किए हैं, क्या क्या काम किया है, तो ये प्रिंसिपल बताते हैं। तो देखिए द प्रिंसिपल ने प्रेजेंट किया the annual report of the school, school की एनुअल रिपोर्ट प्रेजेंट की। अब देखिए प्रिंसिपल ने एनुअल रिपोर्ट प्रेजेंट कर दी। अब लास्ट में क्या होता है स्टूडेंट्स, जो चीफ गेस्ट आता है उनसे स्पीच बुलवाया जाता है, प्राइस बंटवाए जाते हैं, तो वह लाइन लिख देंगे the chief guest made an impressive speech, और जो मुख्य अतिथि थे उन्होंने एक इम्प्रेसिव भाषण दिया, मोटिवेशनल स्पीच दिया, and gave away the prize, और यानी कि प्राइज बांटे अमंग द स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स के बीच या जो पार्टिसिपेंट्स थे उनके बीच। तो इस तरह से यानी कि अपन ये लाइन लिख देंगे। फॉर्मेट में आपने अच्छे तरह से यानी कि लर्न कर लिया होगा। अब लास्ट देखिए the function ended at about eleven A M, यानी कि फंक्शन है उसकी एंडेड हुआ, समाप्ति हुई एट लगभग कितने बजे, इलेवन ए एम, ग्यारह बजे, विद भांगड़ा डांस, भांगड़ा नृत्य के साथ, ये लिख सकते हो। और it was a short and successful event, और ये क्या था, बड़ा ही छोटा और सफल इवेंट था। तो उम्मीद करता हूँ स्टूडेंट्स ये नए तरीके से नई लाइंस के साथ हमने जो Report writing आज लिखा है वो आपको समझ आ गया होगा। अगर आपको वीडियो समझ आ गया है, अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर कर दीजिए, दोस्तों में शेयर्स कर दीजिए। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि नई वीडियोज़ जैसे ही अपलोड की जाए आपको आपके पास वीडियो का नोटिफिकेशन आ जाए। Thank you very much.